हेलो दोस्तों आप देख रहे हैं मेटामॉपसिस और फिर से आप से सबसे मैरूब रहूं नागेंद्र और हम चल रहे हैं आजकल सिरीज की और और एंगलो सेक्षन जो एज है उसका पहला पार्ट आपने देखा था और मैंने आपको बताया था कि एंगलो सेक्षन किस तरीके से इंगलेंड में आए और किस तरीके से इंगलेंड में जो है सोशल कल्चर और लैंग्विज में चेंजेज हुए और कैसे इन लोगों ने यहाँ पर अपना एक पूरा आधिपत्ते जमाया है और मैंने कहा था आपसे कि दूसरे सीरीज में मैं बात करूँगा कि इस एज में किस तरीके का लिटरेचर चाया रहा है जैसा कि मैं बिल्कुल स्टार्टिंग बता चुका हूँ कि इंगलिश लिटरेचर के शुरुआत ही एंगलो सेक्षन से होती है और अब मैं आपको बताता हूँ कि इस जमाने में जैसे मैंने कहा कि सारे लोग जितने भी ये पैगन गौड को मानने वाले लोग थे शुरुआत में बाद में हलाकि आगस्टाइन के आने के बाद इन्होंने क्रिश्चैनिटी को बहुत अच्छे तरीके से पॉजिटिवल इन सब के बीच में आप देखिए ये लोग हार्ट थे ये लोग वारियर्स थे ये लोग नेचर को मानने वाले थे ये लोग हिरोईजम को मानने वाले थे ये पावर को पूछते थे ये इस तरीके से जो है जैसे काम जो बोल्डनेस वाले काम होते हैं उन कामों में इने मज देखने में किस तरीके से असर डाल रहा है इसको देखिए तो मैं इसको बिलकुल point wise submit ता हूँ तो मैं कहता हूँ कि आप सिर्फ 5 point में anglo-sexual literature को समझ सकते हैं और वो 500 points थे कि उन 500 points में क्या आता है आखिर जो features anglo-sexual के तो पहला feature मैं आपको बताओं वो था कि इनके हर literature में एक चीज दिखती है कि love for personal freedom एक individual की जो स्वतंत्रता है वो उसका जो love है उसके पैशन है इनके मन में वो हमेशा दिखता है यह चाहिए इनके जिन्दगी जीने के तरीके में शामिल रहा हो या फिर इनके literature में जितनी भी कहानिया या जितनी भी poetry यह मिलती है उन सब में शामिल रहा हो दूसरी चीज जिस दूसरे point पर हम इनको समझ सकते हैं इनके literature को कि इनका literature basically responsiveness to nature रही है इनके literature में आपको nature का बहुत बड़ा रोल मिलेगा और हमेशा इन nature की powers और nature को पूरी तरह response देते हैं मैंने आपसे पहले ही कहा था कि pagan gods को मानने वाले लोग है और nature को पूजने वाले लोग है और उससे बहुत सारे bad omens, good omens, nature के वज़े से अपनी चीजों को plan करना, nature के हिसाफ से टालना और उस वक्त पे इनके पास nature के लावा कुस था भी नहीं क्योंकि science इतना develop नहीं था तो nature में होने वाले changes से ही अपनी life को पूरा control करते थे तो ऐसा होना लाजमी था, it was very obvious then fine, अब ये दूसरा feature था इसका अब हम तीसरे feature की अगर बात करें तो religion एक ऐसा subject था जिस पे literature बहुत जादा मिलता है क्योंकि देखे, Christianity के साथ इनका बहुत नाता जूड रहा था और Christianity वहाँ पहले से मौजूद थी और इनके ले एक बिल्कुल नया experience था कि Christianity को समझें, Christianity को देखे, एक pagan God को मानने वाले लोग किस तरीके से Jesus Christ को मानने के और मुड़े और कैसी चीज़ें उस समय रची तो ये सारी Christianity भी या religious एक factor था वो भी इनके literature को पुरी तरह कमांड करता है फिर एक और बहुत important चीज़ है जो इनके चौथा अगर मैं point कहूं तो वह है reverence for womanhood बड़े मज़े की बात है और ये बहुत अच्छा लगता है जानके कि इनकी age में जब England में बाद में हम बहुत development देखते हैं तब भी आप देखते हैं कि women के लिए बहुत सारे rights नहीं है लेकिन इनकी age में reverence for womanhood था यानि women के लिए बड़ी श्रद्दा थी और women को बड़ी अच्छी नजरों से देखा जाता था उनको हक भी थे उनको rights थे और women were also great warriors थीक है वो भी अच्छा warrior होती थी और वो कई जिम्मेदारियों को साहत में नहीं भाती थी so they used to pray और they used to keep the women at the place where you know you can say that at divine place divinity की तरह ये मानते थे womanhood को so this also comes in their literature थीक है पाँचवा point जो सबसे interesting है कि क्योंकि ये लोग warrior थे by nature और क्योंकि ये लोग bold थे मौत इनके लिए बहुत खेल मातर थी और ये किसी भी तरीके खत्रे से जूजने के लत्यारे देते तो इनके literature में जो दिखता है struggle for glory ये glory चाहते हैं अपने जीवन में fame चाहते हैं और उसके लिए अपनी जान तक दे सकते हैं और reputation और glory ही इनके जिन्दए का एक मातर मकसद होता था कि heroism को achieve करके मरें so this was a kind of mental bend तो आप इस तरीके के 5 points में पूरे literature को submit सकते हैं अब बात आती है जब अगर ये सारे points in literature में आने वाले हैं तो literature कितने genres यान कितनी विधाएं इसमें थी तो genres की बात करें तो सबसे पहली genre जो था मैं पहले 3-4 genre ही इसमें थे पहला genre आप कह सकते हैं कि heroic poetry क्योंकि heroism की बात हो नहीं है तो पहला वो ही आ जाता है heroic poetry तो heroic poetry में आपका एंगलो सेक्षन में सबसे बड़ा example आपके पास है Beowulf Germanic tribes के culture को समझाता हुआ even इसमें कई और भी छिपे हुए theme है जैसे aristocracy और heroism और भी कई चीज़े हैं जो इसमें मिलती है तो एक मातर ये complete epic है जो हमें मिला है complete epic I am emphasizing और ये epic ऐसा हैंगलो सेक्षन का जो बाद में decipher हुआ पहले तो उन language को समझ नहीं पाएते लोग तो ये ऐसा epic है जो complete है अपने आप में और इसमें Beowulf नाम का hero है और ये एक ऐसी कहानी बन चुकी है आमतर पर जो हर एक के जुबां पर है और Beowulf में Hollywood में movie भी बनी है तो ग्रेंडल नाम की शैतान और उसके बेटे से भिड़ता है और लास्ट में जगा को उस जगा को ये डेंस की कहानी है तो वहाँ पर लास्ट में dragon से बचाते हुए शहीद होता है और ताउम्र वह जगा की रक्षा करता है तो Beowulf एक warrior है इस पूरी epic में और उस जमाने की चीज़ों में alliterative poetry बहुत ज़ादा इस्तिमाल की जाती है alliterative यानि alliteration जिसमें हो consonant word की आवरत्ती हो वैसे alliteration में और भी segment होते हैं उसके लिए मेरा figure of speech वाला वीडियो देखेगा जिसमें azonance, consonance और भी चीज़ों हो जाती है लेकिन अगर आपको मोटा मोटा समझना है तो alliteration is repetition of consonant sound बहुत था alliterative poetry ही होती थी basically उसको जैसे हिंदी में आपने सुना होगा चारू चंदर की चंचल किरने खेल रही है जलतल में चाचा वर्ड की आवरती है तो ये अनुपरास अलंकार है same way ये alliterative poetry बहुत होती थी और बियो विल्फ इसका एक सबसे बड़ा example है alliterative poetry का इसके अलावा वाल्डेयर नाम की heroic poetry है और the battle of melden नाम की heroic poetry है ये कुछ heroic poetry ही जो बहुत famous है दूसरा जॉनर दूसरा जॉनर आता है जिसको हम कहेंगे religious मैंने कहा था Christianity और बाकी चीजों में पहले clashes थे और बाद में आने लगे सही से तो religion की बात करें तो Anglo section Christian poetry इसके अंदर आती है पूरी क्योंकि जब Christianity का बोलवाला हो गया था और बहुत अच्छी अच्छी poems इसमें है जिनके parts भी है तो मैं केवल नाम ले रहा हूँ क्योंकि फिर बहुत गहराई में जाना हो जाएगा आपको मैं सिर्फ वो चीज़ें बता दे रहा हूँ जिसमें आपको चीज़ें और गहराई पर जा सकते हैं हलाकि अंग्लो सेक्षिंस में से अगर जितना बता रहा हूँ आप उतना भी कर लें तो लेट में इतने से काम चल जाया किसी भी competition में अगर आपको और जानकारी के लिए चाहिए research के लिए आप उसमें और जा सकते हैं तो वो हमारे objective पेडियाप में भी वो आ जाते हैं question अगर और कुछ गहरा जाना हो तो तो Genesis नाम के एक poem है जो religious Christian poetry में आती है अंग्लो सेक्षिं Exodus बहुत famous poem है Daniel famous poem है Judith एक famous है और The Christ famous है Juliana famous है The Phoenix है The Fate of Apostles है The Descent into Hell है यह सारी जो है बहुत famous religious Anglo-section Christian poetry है दो genre आपको मैंने बताए Heroic, religious तीसरे genre में आते हैं तीसरा genre बहुत इसमें वो भी यूज हुआ है वो है Elegies यानि शोक गीत Limenting Songs और यह वो songs हैं जिनको हम non-Christian poetry में भी रख सकते हैं यानि इसमें religion कहीं intersect नहीं करता So when they talk about non-religious poetry तो allergies can be counted in that also तो यह कौन सी आखे तो इसमें भी बहुत famous है जैसे आपको मैं कहूँ Dior's Lement D-E-O-R Dior's Lement बहुत famous है उसके लावा अगर मैं आपको बोलू The Wanderer है एक The Seafarer है Seafarer जिसमें basically allegorically समुद्र और भगवान और वहां की powers को man life से compare किया गया है जितनी सी wages होती है इसको लाए गया है और The Wife's Lement भी है The Husband's Message भी है और Rune भी है तो इतनी सारी famous आपकी allergies भी है तो तीन genre आपके और last genre जो इसमें पाया गया literature में इसके बाद जो इसके बाद आप समझें कि anglo section का literature का last genre है तो last genre में आते है prose, prose भी इसमें पाया गया है लेकिन क्या prose इतना technical था कि वह ऐसे लिखते थे या articles लिखते थे या फिर कुछ और तरीके की short story या कुछ fiction था नहीं बिल्कुल नहीं, prose में ऐसा कुछ भी नहीं था prose में एक खास दो खास बाते थी, एक था कि इन्होंने कुछ किताबें translate की थी, they had done good translations, ठीक है, एक वो prose में आएगा, और दूसरा जदा तर chronicles आते हैं, जिसमें ये history को chronologically document करते थे, तो ये chronicles और translations ही prose में माने जाएंगे, तो अगर मैं कुछ famous work इसमें बताऊँ तो आपको मैं बता दूँ कि पहले तो जो writers थे, prose writers को काफी famous हैं, और उन writers के नाम आप जरूर या रखेगा, एक तो King Alfred थे, जो खुद में एक writer थे बहुत, और जिनने आप जानते हैं कि जो यहाँ पर rule भी किया जिन्होंने, इंग्लेंड में दूसरे एल्फरिक हैं A-E-L-F-R-I-C, एल्फरिक तीसरे वुल्स्टन है, वुल्स्टन भी एक अच्छे prose writer हैं और एल्फरिड ने ज़्यादतर काम किया chronicles में, इन्होंने chronicles को document किया है, क्योंकि यह राज़ा भी थे और इनके सामने इतनी घटना है हो रही है, यह historically उसे document करना चाते थे, एल्फरिक ने जो काम किया है, वो colloquise में किया है, और colloquise हम literary term में समझाएंगे कि what is that colloquise, और translation में जिनका नाम आता है, वो बहुत important है जो पूछे गए, B-E-D तो B-Days एक बहुत गजब का translation है B-Days का, जो बार-बार पूछा जा सकता है और वो ही सबसे बढ़िया translation है जिसको हम कहते हैं historical ecclesiastica यह translation है बहुत important historical ecclesiastica यह book उन्होंने translate किया तो इस तरीके से हमने देखा कि किस तरीके से Anglo sections यहाँ आए कैसे pagan faith से Christianity में convert हुए कैसे फिर अलग-अलग राजाओं का यहाँ आगमन हुआ चाए Alfred हो या और हो और last में नॉर्मन्स के आकमन से पहले जो अगली जाती है आकरमन करने वाली है 1066 में उससे पहले इन्होंने चार जॉनर्स में अल्रडी alliterative poetry के थूँ काम कर लिया था और एक जॉनर prose का था जिसमें बहुत ही आप कहेंगे कि कोई बहुत ज़्यादा imaginary न होके translations और बात चल रही थी chronicles पे तो elegyes थी और prose था और elegyes में ही non-Christian poetry थी फिर Christian poetry थी Anglo section की और इस तरीके से आपने देखा एक heroic poetry थी तो ये था पूरा Anglo section का दो series में आपके सामने एक लबो लुआव यानि extract जिसे हम कहते हैं कि एक आपको idea मेंने दे दिया है उसके बाद when you get you know some fundamentals or you have a good knowledge or deep knowledge of some background then you can explore whatever you want because now the concept is crystal clear so I hope कि मैं आपको ये कुछ बता पाया हूँ इसमें और आपने enjoy क्या होगा तो मिलते हैं तीसरे series में और तीसरे में हम लेके आएंगे आपके पस Anglo-Normans ठीक है कि Normans कैसे आए और वो एज कैसे हुई तो Normans Conquest कैसे हुआ इसको लेके आते है 1966 से आगे की बाद और फिर इस तरीक से चौसर फिर Age of Revival और ये चलता ही जाएगा तो दोस्तों बस आपके लाइक सब्सक्रिप्शन का अंतजार रहेगा